दिलवाले हा सिनेमा नुकताच रिलीज झाला असून बॉक्स ऑफिसवर त्याला धमाकेदार ओपनिंग मिळाली आहे. भारतातच नाही तर भारताबाहेरही सिनेमाने कोटीच्या कोटी उड्डाणं घेतलेली आहे. तुम्ही एव्हाना ओळखलं असेल मी कोणाबद्दल बोलतोय. येस, मी बोलतोय the king of Bollywood mister Shahrukh Khan.
Thank you, thank you Kapil, thank you very much यार,
Shahrukh sir, तुमचं अ, आपका zee 24 तास में स्वागत है.
शुक्रिया.
फर्स्ट तो मैं ये जानना चाहूँगा कि दिलवाले को बॉक्स ऑफिस पे अच्छी ओपनिंग मिली है, कड़ी टक्कर थी बॉक्स ऑफिस के पे बाजीराव मस्तानी की, इसके बावजूद दिलवाले ने ना कि इंडिया में बल्कि पूरे हिंदुस्तान के बाहर अच्छा बिजनेस कर रही है, क्या कहना चाहेंगे?
एक्चुअली खुशी होती है कि जो हमने फिल्म बनाई है दिलवाले, वो एक्चुअली परिवारों के लिए बनाई है कि बच्चे, बड़े, घर वाले, मम्मी डैडी, दोस्त, भाई बहन सब जाकर देख सकें। और हाँ, वो लाजमी है। बाजीराव मस्तानी भी बहुत अच्छी फिल्म है और कहीं ना कहीं पर थोड़ा सा दो तीन दिन के लिए ऊपर नीचे होगा, क्योंकि जिसको पहले वो देखनी है पहले वो देखेंगे, पहले जो देखनी है हमारी देखनी है वो देखेंगे। लेकिन I think क्योंकि दोनों का जो कंटेंट है वो बहुत अलग है। हमारी जो है family film happy go lucky है, उनकी हिस्टोरिकल है, खूबसूरत है, तो दोनों के लिए एक अपनी अपनी एक ऑडियंस होगी। कुछ दोनों फिल्में देखेगी, कुछ एक चूज़ करेगी, तो दो चार दिन, सात आठ दिन के अंदर सेटल हो जाएगा। और हमें बहुत खुशी है। थोड़ा सा गम था क्योंकि कुछ थिएटर थे हमारे जो लोग नहीं जा पा रहे थे, तकलीफ़ थी, लेकिन वो भी मैंने सुना है अब ठीक हो गई है। और हम कलाकार लोग हैं तो हमारे दिल में यही आता है कि हम जब चीज़ बनाएं कोई तो जिसके लिए बनाएं उस तक खुशी से पहुंच सके, तो यही तमन्ना रहती है। थोड़ा दुख होता है कि तब जब नहीं पहुंचती, लेकिन अभी मुझे ज़्यादा खुशी कि ये नहीं कि ओपनिंग बहुत बड़ी है और करोड़ों रुपए आ गए ये वो, लेकिन इसलिए कि अब जो है फिल्म सब तक पहुंचेगी और छुट्टियों का मौका है, तो जब आपको लगे अपनी फैमिली के साथ खुश होकर आराम से बिना किसी हिचक के जाकर देखें।
अ, सर, एक सवाल आपसे ऐसे पूछना चाहूँगा कि इंडिया के सिवा विदेश में फिल्म अच्छा कारोबार कर रही है, काफ़ी रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है, स्टार
दफ्तर में बताया कि बहुत अच्छा बिजनेस है और हमने कई जगहों पर अंग्रेज़ी फिल्मों से भी ज़्यादा काम किया है, बिजनेस किया है, लोग आ रहे हैं। तो एक तो लोगों का प्यार है और I think काजल और मेरी जो जोड़ी है वो डायस्पोरा और बाहर के देशों में लोग बहुत सराहते हैं, सालों से देखते आ रहे हैं, तो उन्हें इस बात से उम्मीद है दिलवाले से। और रोहित शेट्टी का भी कॉम्बिनेशन है तो बहुत अलग अलग सी फिल्म है, कॉमेडी एक्शन भी है और रोमांस भी है, तो बहुत खुशी है मुझको यार, क्योंकि मैंने सुना अभी ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में कभी ऐसी ओपनिंग नहीं हुई, यूएई में नहीं हुई, यूके में सबसे बड़ी ओपनिंग है, यूएस के अंदर सातवीं आठवें नंबर पे इंटरनेशनल चार्ट्स पे है। और यही सिलसिला चलता रहे, क्योंकि मैं चाहूँगा कि जो वहाँ भी, भी लोग हैं जो हमें प्यार करते हो, अभी जर्मनी जो बाकी है तो बहुत खुशी है कि हर जगह पे इंडिया में भी बाहर भी लोगों को फिल्म पसंद आ रही है, ऑडियंस को पसंद आ रही है। मेन ऐसी फिल्म का यही होता है कि ऑडियंस को पसंद आए। क्रिटिक्स उन्नीस भी बोलेंगे, बीस भी बोलेंगे, लेकिन ऐसी फिल्में इसके अंदर हम हर चीज़ डालने की कोशिश करते हैं और फिर भी थोड़ी सी सेंसिबिलिटी रखने की कोशिश करते हैं। तो मुझे लगता है साफ़ सुथरी फिल्म है, हंसी मजाक की फिल्म है, तो सबको पसंद आएगी।
रोहित के साथ आपकी चेन्नई एक्सप्रेस आई थी जिसने बॉक्स ऑफिस पे सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे, तो उसके बाद दिलवाले आने वाली थी, लोगों की एक्सपेक्टेशंस थी कि यार शाहरुख है और रोहित है, साथ साथ काजोल है, नौ साल बाद आप दोनों एक साथ काम करने वाले थे, तो क्या भावनाएं थी कि लोगों की एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई और सामने टफ फाइट है बाजीराव मस्तानी की?
यार हर फिल्म अलग होती है और हमें ये अंदाज़ा नहीं होता कि कौन सी film, at the end of it all सब लोगों पे निर्भर करता है जो देखने वाले हैं, क्योंकि ये एक ऐसी कला है जिसकी कदर तब होती है जब लोग उसे देखकर सराहते हैं, चाहे कितनी भी खूबसूरत हम बनाएं उसको, uh, तो इंतज़ार करना पड़ता है। अब मुझे लगता है इंतज़ार ख़त्म हो गया, दो तीन दिन हो गए और अच्छा लग रहा है कि सब लोगों को अच्छी लग रही है। और कहीं ना कहीं पर अगर हाँ बिज़नेस के हिसाब से सोचें तो जैसा मैंने कहा कि दो फिल्में आएँ तो थोड़ा बहुत लोग बंट जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है दोनों ही फिल्में अच्छी हैं, तो फिर कहीं ना कहीं पर जब वक्त मिलेगा, जब ऐसा लगेगा कि यार ये वाली टाइप की देखनी है वो, तो दोनों की दोनों देखेंगे ही। हैविंग सेड that, मैं बहुत क्लियर हूँ इस मामले में, मैं बुरी तरह से या एरोगेंस से नहीं बोल रहा कि हमने अपनी पिक्चर एक डिसाइड कर ली कि हम इस तारीख को आएंगे और वो बहुत ज़रूरी है, लाजमी है, क्योंकि एक तारीख होनी चाहिए। तो हमने जब बना लेते हैं पिक्चर उसके बाद डिसाइड करते हैं, उससे पहले नहीं करते। तो जुलाई अगस्त में हम हमें लगा कि हमारी फिल्म अब आपे में आ गई है और हम इसको रिलीज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद अगर कोई साथ में है नहीं है, दोस्त हैं वो भी, आ, उनकी भी मजबूरी है, वरना वो भी क्यों अपनी फिल्म किसी के साथ रिलीज़ करेंगे। तो दोनों के लिए दुआएं, मैं चाहूँगा दोनों की दोनों फिल्म अच्छे करें और हम भी खुश रहें और वो भी खुश रहें।
सर काफ़ी सालों बाद बॉक्स ऑफिस पे मज़ा आ रहा है कि कांटे की टक्कर हो रही है, एक महीने से लगातार दोनों फिल्में सुर्खियां बटोर रही थी, आखिरकार रिलीज़ हो गई है और उसके बाद भी अक्सर सुर्खियों में चल रही है कि किसने कितना कारोबार किया, किसने कितना कारोबार किया, जैसे कि बॉक्स ऑफिस में एक चेस चल रही है। सर उसके बारे में, बॉक्स ऑफिस रेस के बारे में।
नहीं, ऐसा नहीं है यार। I think to be honest ये सब जो है <clears throat> मसाला मिलता है लोगों को लिखने के बारे में और बोलने के लिए, लेकिन फिल्म फिल्म होती है यार। अगर हम उस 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 स्टाइल से देखें कि लोग कैसे देखते हैं फिल्म को, ऑडियंस जो हम बहुत सालों से नहीं है, आ, उनका नज़रिया ऐसा नहीं होता है कि यार ये बेहतर है और ये करेंगे वो कर... उनको वो देखनी है जो देखनी है। हम जब फिल्में देखते थे दिल्ली में थे तो ऐसा नहीं होता था, हमको तो अच्छा लगता था दो फिल्में आई यार ये देख लेते हैं आज, फिर वो वाली देख लेंगे, या वो वाली आज देख लेंगे, वो वाली परसों देख लेंगे। हाँ, अभी थोड़ा सा टिकट के प्राइसेस ज़्यादा हैं तो लोगों को वो थोड़ा सा दिमाग में डिसीजन रख के करना पड़ता है। तब भी थे हमारे लिए, तब भी ज़्यादा होते थे, लेकिन अगर दो अच्छी पिक्चरें आती हैं तो सब लोग जाकर देखते ही हैं। तो ऐसा हमारे दिमाग में नहीं आता है कि वो कोई चेस चल रही है, कोई फाइट चल रही है। और जो लोग जो फिल्म बनाते हैं उनका झुकाव, प्यार उसके साथ जुड़ा होता है, क्योंकि पूरा साल लगता है उसमें। मुझे नहीं लगता कि बैठकर दूसरी फिल्म के बारे में कोई अच्छा या बुरा सोचता है। हम अपना ही सोचते हैं, अपना करते हैं, और वो भी सब दोस्त हैं जैसा मैंने कहा। तो हमारी उम्मीद यही रहती है, क्योंकि अगर वो फिल्म अकेले आती, हमारी फिल्म के साथ नहीं आती, तो हमारी अच्छी ही विशेज़ होती हैं उसके लिए, और अभी भी हैं और रहेंगी। आ, लेकिन ऐसा हम सोचे कि हमारे साथ आई है तो बुरी, ऐसा कोई नहीं सोचता, ना वो सोचते ना हम सोचते।
शाहरुख, फैंस की, ऑडियंस की रिएक्शंस क्या मिल रही है आपको?
<clears throat> मैं तो यार एक्चुअली अभी तक बिज़ी हूँ फिल्म को रिलीज़ करने में सही तरह से, क्योंकि पूरा ऑफिस लगा हुआ है, हम बिहाइंड द सीन है इस वक्त। आ, लेकिन जो मुझको जो भी रिएक्शन मिला है पब्लिक का, वो बहुत अच्छा है। ऑफ कोर्स ऐसी फिल्म जिसमें सब कुछ होता है उसमें दो चार लोगों को अच्छी नहीं भी लगती कि यार ऐसा क्यों कर दिया, ये क्यों कर दिया, ऐसा है, कॉमेडी है, लेकिन पॉपुलर फिल्म है, मसाला फिल्म है, तो उसके अंदर उसको उसी जॉनर के साथ देखना चाहिए। क्रिटिक्स का नहीं कहूँगा क्योंकि उनके लिए फिल्म है ही नहीं, ये अलग किस्म की आर्टिस्टिक फिल्म नहीं है, ये पॉपुलर फिल्म, फुल मसाला फिल्म जैसे कहते हैं, उसके अंदर हर चीज़ बॉलीवुड बॉलीवुड टाइप फिल्म है।
फुल
आ, लेकिन जब भी मैं अभी आ, कई बारी मुझे ट्विटर पे आता रहता है तो लोगों का रिएक्शन थिएटर में दिखाई देता है, तो वो बहुत अच्छा लगता है। कुछ लोग छलांग मार रहे हैं, चीख रहे हैं, पेपर फेंक रहे हैं हवा के अंदर, टुकु टुकु पे नाच रहे हैं अहमदाबाद में। आ, और फिर कुछ दोस्त मिले तो एक एक दोस्त ने मुझे बड़ी अच्छी बात कही कि ऐसा लगता है कि कोई दिलवाले देखकर कि किसी ने बहुत ही प्यार से गले लगा लिया हो, तो हंसी भी आती है, स्माइल भी आता है, तो ऐसा लगता है कोई अच्छी सी हग मिली हो।
क्या बात है। एक अलग सवाल शाहरुख मैं आपसे पूछना चाहूँगा। आपकी हर एक फिल्म रहती है, आप वुमेंस को बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, हीरोइंस जो आपके साथ रहती है, और आप क्रेडिट लाइन में भी आपसे, आपके नाम से पहले उनका नाम आता है, तो इस बारे में प्लीज़ हमें बताइए।
आ, मुझे ऐसा लगता है कि मैं हमेशा कहता हूँ कि और मैं, मेरी ज़िंदगी जो भी हुई है <clears throat> माँ से लेकर अभी तक जो लड़कियाँ मेरे साथ काम करती हैं, बेटी मेरी, सब आ, मैं औरतों से घिरा हुआ हूँ और आ, मुझे औरतों ने ही पाला है, हर चीज़ सिखाई है। मेरी बहुत इज़्ज़त है उनके लिए और होनी चाहिए, सबके लिए होनी चाहिए। एक माँ माँ की जो इज़्ज़त होती है वो शायद उससे बढ़कर आ, उस रूप से बढ़कर हर और हर औरत कहीं ना कहीं कभी ना कभी माँ का रूप होगी। तो आ, उनसे मुझे बहुत प्यार है, बहुत लगाव है, बहुत इज़्ज़त है आ, मेरे सारे प्रोफेशन में, पर्सनल लाइफ में। आ, तो मुझको ऐसा लगता है कि उनको जहाँ पर भी हम कोशिश करके ये दिखा सकें दुनिया को कि यार उनका दर्जा हमसे ऊंचा है। आ, कई बारी वो लोग अपने आप हमसे कम दर्जा दिखाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनका दर्जा कम है, वो हमसे स्ट्रॉन्गर है हर तरह से। और ये इज़्ज़त और उनकी स्ट्रेंथ ये है कि वो बुरा नहीं मानते अगर उनको सेकेंडरी बोला जाए। आ, तो मेरे से जो छोटा मोटा बन पड़ता है, मैं फिल्मों में जो रोल भी लड़कियों के लिखता हूँ या जो फिल्में भी मैंने आज तक की हैं, चाहे वो चक दे इंडिया है, चाहे वो दिलवाले दुल्हनिया है, चाहे दिलवाले है, उसमें लड़कियों का रोल हमेशा स्ट्रांग होता है, सिर्फ नाच गाने के लिए नहीं होती है। और आ, हमारी कंपनी में ये रूल है और एक ही रूल है जो मैंने बनाया, बाकी कोई भी रूल नहीं है। आ, दो रूल हैं कि एक प्रोडक्शन वैल्यू अच्छी होनी चाहिए, दूसरा उससे भी ज़्यादा कि लड़कियों का नाम लड़कों से पहले आना चाहिए। तो हमारे फिल्म में जो भी हीरो है, वरुण थे इस पिक्चर के अंदर, मैं हूँ, हम उनको पहले ही बोल देते हैं तुम्हारा नाम पहले नहीं आएगा, लड़कियों का नाम पहले आएगा।
शाहरुख, एक बिग बॉस में हाल ही आप सलमान के साथ एपिसोड शूट किया, धमाकेदार एपिसोड था, तो सलमान के और आपके दोस्ती के बारे में आप हमेशा कहते हैं कि सलमान आपके बड़े भाई जैसे हैं, और आपने सलमान की फिल्म को प्रमोट किया प्रेम रतन को, सलमान आपकी फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं, प्लीज़ उस केमिस्ट्री के बारे में.
यार हम दोस्त ही हैं, बहुत सालों से जानते हैं, 25 साल से जानते हैं एक दूसरे को। तो हमने उस शो में भी शायद कहा, अभी आ गया होगा कि लोग जो हैं बात का थोड़ा सा उल्टा, हम जब साथ में नहीं होते और वैसे भी हम बहुत बिजी रहते हैं तो एक दूसरे को फ़ोन पे बात नहीं करते, किसी ने कुछ कह दिया, और हम बहुत मर्द हैं इस बारे में कि अगर किसी ने कुछ कह भी दिया तो हम क्लैरिफाई नहीं करते, यार उसने ऐसा बोला, इसने बोला, तो लोग जो हैं वो बस बोलते ही रहते हैं। और आ, कहीं ना कहीं पर हमारा जो दोस्ती है, हमारा जो प्यार है, और आ, मैं, मैं, मैं तो उनकी फैमिली को बहुत सालों से जानता हूँ और उन्होंने मुझे बहुत प्यार दिया, मेरी फैमिली को, तो एक अपनापन है। बहुत मज़ा आया कि मैं उनके शो पर गया। मैं उस शो को मैं, मैं वो शो ज़्यादा देखता नहीं हूँ, मैंने पहले देखा नहीं कभी, आ, तो मैं गया वहाँ पे, कंटेस्टेंट से भी मिला, सलमान के साथ भी बहुत मज़ा आया, 5-7 घंटे हमने वहाँ पे बिताए, तो बहुत अच्छा लगा मुझको यार, एंड I am sure Salman को भी अच्छा लगा। और हम लोग ईजी है, हमको ऐसा कुछ नहीं लगता कि हम कुछ स्पेशल कर रहे हैं। बाहर से लोग समझ रहे ये दोनों साथ में आ रहे हैं, ये हो रहा है, उसका हमने मजाक भी बनाया बिग बॉस के अंदर, और वैसे भी बनाते रहते हैं मजाक, हमारा सेंस ऑफ ह्यूमर ऐसा है। लेकिन दिल में हमारे कोई ख़राबी या कपट एक दूसरे के लिए नहीं है, प्यार ही है। और वो अच्छा लगता है कि दो एक्टर्स में, या अगर दो एक्टर्स नहीं भी होते, कि दो आदमियों में, दो दोस्तों में प्यार हो, तो अच्छी बात है।
आपण नेहमीच म्हणतो की शाहरुख खान बॉलिवूडचा किंग आहे, त्या किंगची लाईफस्टाईल कशी असेल? पण एक मला हे नमूद करावं असं वाटतं की शाहरुखजी जरी आज बॉलिवूडचे किंग असले तरी त्यांची लाईफस्टाईल प्रचंड बिझी आहे. सतत काम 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 एवढं एकच त्यांचं ध्येय असतं आणि ते आपल्या कामाप्रती प्रचंड पॅशनेट आहेत. येस, पहाटेचे चार चार पाच पाच वाजेपर्यंत शाहरुख सर काम करत असतात. अ, शाहरुख जी, हम जानना चाहेंगे कि हमारी जनता जानना चाहेंगी कि, अ, हर एक को लगता है कि शाहरुख खान बॉलीवुड के किंग है तो आराम से चलते रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है. हमने सुना है कि आप आपके काम के प्रति काफ़ी पैशनेट है, सवेरे चार चार पाँच पाँच बजे तक काम, काम करते हो. और सेकंड थिंग, जब फिल्म की शूट रहती है तो आप कहीं कोने में जाके आपका सीन दस दस बार रिहर्सल करते हो कि यार मैं हंड्रेड परसेंट दे पाऊँ, हंड्रेड परसेंट दे पाऊँ. पच्चीस सालों से आप इंडस्ट्री में हैं, फिर भी आप अपने काम के प्रति इतना कमिटमेंट.
एक्चुअली <clears throat> काम से बढ़कर कुछ नहीं होता, क्योंकि एटलीस्ट मेरी ज़िंदगी में 12 से 14 घंटे मैं सेट पर होता हूँ, तो उसी में खुशी होनी चाहिए, उसी के अंदर नयापन होना चाहिए। तो हाँ, मैं रिहर्सल भी करता हूँ। मुझे नहीं लगता कि मैं 25 साल के बाद सेट पर जाकर गलती करूँगा तो लोग को अच्छा लगेगा। मैं चाहूँगा कि बहुत अच्छा करूँ, दूसरों की मदद कर सकूँ, वो मेरी मदद कर सकें। और हाँ, मैं बहुत काम करता हूँ यार, आ, क्योंकि मेरे साथ बहुत सारी ज़िंदगियाँ जुड़ी हुई हैं। जैसा अभी मैं बता रहा था कि थिएटर्स में थोड़ा प्रॉब्लम वगैरह होता है जब, तो वो सिर्फ मेरे लिए नहीं है, वो वो फिल्म मेरी नहीं है, उसके साथ हज़ार ज़िंदगियाँ जुड़ी होती हैं। इस ऑफिस में दो सौ ढाई सौ लोग काम करते हैं, फिल्म के साथ काम करते हैं, एक्टर एक्ट्रेस हैं, उनकी फैमिलीज़ हैं। तो कहीं ना कहीं पर जो जो मैं करूँगा, मेरा एक्शन, जितनी मैं मेहनत करूँगा, वो मेहनत उनको फ़ायदा करेगी, और मैं अगर मेहनत नहीं करूँगा तो उनको नुकसान करेगा। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है, क्योंकि अगर 25 साल से आदमी को इतना प्यार किया जाता है, इतना नाम दिया जाता है, इतना सराहा जाता है, तो मेरी ये ड्यूटी बन जाती है कि हर पिक्चर या हर काम जो मैं करूँ, चाहे वो लोग को बाद में अच्छा लगे या नहीं लगे, लेकिन मेरी लगन में कमी नहीं होनी चाहिए। किसी को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैंने अच्छा इसलिए नहीं किया क्योंकि मैं लगन से काम नहीं कर रहा था। वो बहुत ज़रूरी होता है।
शाहरुख 20 साल पहले आई थी दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, 20 साल बाद आज आई है दिल वाले। एक वो दौर था, एक आज का दौर है, क्या डिफरेंस है? सिर्फ एक ही ये है कि काजोल उसमें भी आपकी हीरोइन थी, इसमें भी आपकी हीरोइन है।
हाँ, डिफरेंस नहीं है यार। एक्चुअली कहानियाँ हैं। मेरे काम के हिसाब से मैं यही बोल सकता हूँ कि कहानियाँ होती हैं और थोड़ी सी भाषा बदल जाती है, थोड़ा सा उसको करने का ढंग बदल जाता है, लेकिन कहानी वही होती है कि प्यार की कहानी। और काजोल के साथ जैसा तुमने कहा 22 साल 20 साल से मैं काम कर रहा हूँ और उनके साथ मेरा काम करना और लोगों का सराहना एक अजीब सा अजीब सी बात है, क्योंकि मुझे नहीं लगता किसी भी कपल को ऐसा प्यार किया गया है। और उसमें हमारा, हम दोनों मेहनत से काम करते हैं, खुशी से काम करते हैं, बट I think लोगों के दिल में हम समा गए हैं। सबको लगता है ये हमारे घर वाले हैं। और जब भी मैं उनके साथ काम करता हूँ मैं उनको बोलता हूँ फिक्र मत करो यार, थोड़ा ऊपर नीचे भी होगा ना, लोग इतना प्यार करते हैं, कहते हैं कि यार ये दोनों ठीक हैं, हम ना ज़्यादा ग्लैमरस हैं, ना हम ज़्यादा स्टाइलिश हैं, ना ज़्यादा स्टारडम दिखाते हैं, बहुत सिंपल सा काम करते हैं और शायद इसलिए ही लोग इतना प्यार करते हैं। अभी दिल वाले लोगों ने देखी तो मुझे जब रिएक्शन आते हैं तो सब पहली बात अरे यार इतना अच्छा लगा तुम दोनों साथ में काम कर रहे हो। तो I think लोगों का प्यार बहुत है और उसकी वजह से वो स्पेशल लगता है। हम दोनों इतने स्पेशल नहीं हैं।
शाहरुख, एक सवाल पूछना चाहूँगा जिसके सिवा इंटरव्यू शायद पूरा ना हो। हमने सुना कि आप मराठी फिल्म करने वाले हो जल्द ही, तो उसके बारे में सब जानना चाहेंगे कि शाहरुख खान मराठी फिल्म कब करेंगे?
हम हम रेड चिलीज़ में एक्चुअली आठ नौ महीने से सोच रहे हैं। एक रोहित भी हमारे लिए कुछ बना रहे हैं अपनी टीम के साथ और एक और फिल्म भी है। तो क्योंकि हम इतने, हमने जब कंपनी शुरू की थी तो शायद हम इतनी फिल्में हैंडल नहीं कर सकते थे, एक ही बना सकते थे। अब हमें लगने लगा है दिल वाले के बाद स्पेशली जैसा भी हमको उसका रिस्पॉन्स मिला है, ये ये कमर्शियल फिल्म में बहुत ज़रूरी है सो that हमारे पास रिसोर्स हो जाए, फाइनेंस हो जाए कि हम दूसरी फिल्में बना सकें जो और भी बेहतर हो। और इतने सालों से महाराष्ट्र में काम करके जिसने मुझे सब कुछ दिया है, कहीं ना कहीं पे मुझे लगता है आ, मुझे इतनी अच्छी मराठी नहीं आती, लेकिन मेरे दोस्त हैं जो फिल्मों में काम करते हैं, रितेश, और इतने सारे डायरेक्टर्स मिलते हैं, इतनी इंटरेस्टिंग कहानियाँ होती हैं। और मैंने एक दो फिल्में भी देखी हैं, ज़्यादा समझा नहीं मैं, लेकिन उसको मुझे उसकी फीलिंग आती है। तो हम चाह रहे हैं कि अब मराठी फिल्में बनाएं और दो फिल्में जो हैं हम डिज़ाइन कर रहे हैं, तो जितना जल्द से जल्द हो सकेगा। हम यही वेट कर रहे थे दिलवाले बन जाए, क्योंकि बड़ी फिल्म थी, सब लोग लगे हुए थे उसमें। अब ये ख़त्म हुई है, सक्सेसफुल है, तो अब इसके इसी के बलबूते पर हम अलग किस्म की फिल्में बनाएंगे और मराठी वाली भी जल्दी से शुरू करें।
शाहरुख, अभी आपने कहा आपने 2-3 फिल्में देखी है, तो हाल ही में आपने कौन सी मराठी फिल्म देखी है?
अभी नहीं देखी यार, अभी तो मैं इसी में लगा रहा। वो रितेश ने एक बनाई है, उसने मुझे बोला हाँ वो मैं देखूंगा मैं एक दिन टाइम निकाल के, क्योंकि मैं चाहता हूँ सब टाइटल वगैरह हो तो मैं समझ जाऊँगा अच्छी तरह।
उसमें सलमान ने कैमो किया था, तो इन फ्यूचर शाहरुख भी मराठी फिल्मों में कैमो कर सकते हैं?
हाँ हाँ, हम जो अपनी बना रहे हैं उसमें भी अगर होगा तो, या कोई मुझे बोले तो यार मुझे तो उसमें कोई आपत्ति नहीं है, एज लॉन्ग एज ज़्यादा डायलॉग ना बोलो, मुझे को इतनी अच्छी मराठी आती नहीं, गाना गा दूंगा मैं <laughs> मगर इतनी सारी लैंग्वेज लेकिन शायद आ, मैंने बोला है अपनी टीम को यार मुझे मैं अगर प्रोड्यूस कर रहा हूँ तो मुझे एक छोटा मोटा रोल भी दे देना तो अच्छा लगेगा।
एक आखिरी सवाल शाहरुख पूछता हूँ। रोहित शेट्टी के साथ आपके रिलेशंस अच्छे हैं दिल वाले चेन्नई एक्सप्रेस व्हाट नेक्स्ट
अभी तो मैं रोहित भी बिज़ी हैं आई थिंक उनके पास आई थिंक वो राम लखन है या एक और पिक्चर है और मराठी फिल्म जो हमारे लिए बना रहे हैं वो भी उनको शुरू करनी है तो एज ए प्रोड्यूसर साथ में बना रहे हैं। बाकी मेरे पास दो तीन फिल्में हैं अभी जो ख़त्म करनी है मुझे रईस बाकी है अपनी गौरी शिंदे की फिल्म बाकी है तो अभी मैं उसमें मसरूफ़ रहूँगा। अभी हम मैं और रोहित तभी आते हैं साथ में जब उनके पास कोई फिल्म हो जो पिछली वाली से बेहतर बड़ी और बिगर हो जैसे चेन्नई के बाद हमें लगा दिलवाले वो फिल्म है। आ, तो वो अभी सोचेंगे अभी कोई आइडिया नहीं है हमारे पास लेकिन जब भी होगा अब हम दोस्त हैं फैमिली है तो फिर से हम कोई ना कोई अच्छी commercial happy go lucky family entertainer ज़रूर बनाएंगे।
शाहरुख जाते जाते हमारी ऑडियंस के लिए मराठी में अगर आप दिल वाले देखने की अपील करना चाहोगे तो प्लीज़ मैं बोलता हूँ आप मेरे पीछे बोलिए।
ठीक है।
नमस्कार।
नमस्कार।
मी शाहरुख खान.
मी शाहरुख खान.
माझा सिनेमा दिलवाले.
माझा सिनेमा दिलवाले.
तुमच्या जवळच्या चित्रपटगृहात जाऊन जवळच्या चित्रपटगृहात जाऊन
तुमच्या जवळचो चित्रपट गुहार जाऊ नक्की बघा.
गृहात जाऊन नक्की बघा. Thank you thank you sir तर हे होते शाहरुख खान. दिलवाले हा एक कंप्लीट एंटरटेनिंग कमर्शियल सिनेमा असून हा सिनेमा बॉक्स ऑफिसवर तसेच देशात नाही परदेशातही कमाईचे अनेक विक्रम मोडतो आहे. आणि ह्या सिनेमाला मिळणाऱ्या रिस्पॉन्समुळे ते खुश आहेत. या व्यतिरिक्त सिनेमाला कोणी क्रिटिसाइज करत आहे तर कोणी म्हणते की सिनेमा चांगला आहे याचा विचार न करता ऑडियन्सला हा सिनेमा आवडतो ह्यांच्यासाठी खूप मोठी गोष्ट आहे. त्यामुळे आजच्या आपल्या विशेष कार्यक्रमात आपण इथेच थांबूया. पुढील घडामोडींसाठी पाहत राहा झी २४ तास रहा एक पाऊल पुढे.
Zee 24 तास रहा एक पाऊल पुढे.